Hello friend, Mech Upgrade channel में आपका स्वागत है। पिछली video में हमने आपको फ्रंट एक्सल और कैलिपर, ब्रेक कैलिपर के बारे में बताया था। इस video में हम Rear axle के बारे में आपको बताएंगे और दिखाएंगे कि Rear axle में कौन सा पार्ट्स क्या क्या लगा रहता है और कौन पार्ट्स कहाँ कहाँ पर यूज होता है, इसके बारे में हम लोग बता रहे हैं। आइए चलते हैं आगे, देखते हैं इस video में कि कौन सा पार्ट्स कहाँ लगा है। ये देखिए, ये Rear axle का पूरा डायग्राम है। Rear axle में टोटल कितने पार्ट्स लगे रहते हैं। ये देखिए, ये आपके सामने ये स्टब axle है, पूरा असेंबली है। इसमें जो क्या कहते हैं, axle लगा रहता है, डिफरेंशियल लगा रहता है ये, और बैरिंग लगी रहती है, Crown व्हील पिनियन लगा रहता है। तो ये देखिए आपके सामने जो दिख रहा है बयालीस नंबर, देखिए ये सब Crown व्हील पिनियन और देखिए इसी को डिफरेंशियल में लगा है। ये देखिए आपका केस असेंबली डिफरेंशियल, ये डिफरेंशियल पूरा असेंबल है। इसमें अंदरूनी भागों में क्या-क्या लगा रहता है ये देखिए, ये आपका केस फिनिश लगा रहता है डिफरेंशियल में, ये थ्रस्ट वाशर लगा रहता है, पिनियन डिफरेंशियल लगा है, गियर डिफरेंशियल लगा है, ये भी थ्रस्ट वाशर है, दोनों साइड में लगा रहता है वाशर। ये शाफ्ट डिफरेंशियल लगा हुआ है। ये बयालीस नंबर पिन रोलर है जो इसी में टाइट रहता है। तो ये सब मिलकर एक डिफरेंशियल में लगा रहता है। ये देखिए, ये जो दिख रहा है ये wheel pinion, crown wheel pinion कहा जाता है। ये व्हील है जो इसमें, और ये पिनियन जो दिख रहा है चालीस नंबर पे गियर एंड पिनियन, इसी ये मूव होता है तो ये सबको नचाता है। तो देखिए इसको हम लोग पिनियन कहते हैं। ये देखिए जो मार्किंग दिखा रखा है ये सब इसी में फिट है। ये देखिए ये आपका सिम है, ये पिनियन इनर बैरिंग है, ये भी सिम है, ये भी डिफरेंशियल बैरिंग है, कोन जो लगा रहता है इसके अंदर। ये आपका स्पेसर है, ये आईसिल है, ये ब्रेदर, ब्रेदर ऊपर जो इस, इस, क्या बोलते हैं चेम्बर बोल्ट बोला जाता है, इसमें Crown का ऑयल नापने उपने के लिए। ये देखिए होल्ड बोल्ट हेक्स है, ये फिलर प्लग है, ये स्क्रू कवर प्लेट है, ये ब्रैकेट है, ये कवर कैरियर है जो कवर इसको ढक्का रहता है। ये देखिए एक स्टब axle में इतना सामान लगता है। Axle assembly देखिए पीछे का ये लेफ्ट और राइट होता है इसमें, तो ये एक साइड का है। ये नट लॉक है जिसपे ये टाइट होती है।
उन्नीस बीस उधर देखे ही हैं आप लोग। अब देखिए इसमें पीछे के साइड में, ये तो दाहिने और बाएं साइड में एक ही सामान लगा रहता है। अब देखिए axle के अंदर कितना सामान लगा है, ये मार्किंग बना के दिखाया गया है कि देखिए ऐसे ऐसे ये सामान अंदर इसमें लगा रहता है। ये देखिए लॉक लगा होता है, एल वाशर है, थ्रस्ट वाशर लगा होता है, double row taper roller bearing लगी होती है जो वाटरप्रूफ होती है, ओरिंग लगा होता है, बैरिंग कैप लगा होता है जिसे बैरिंग हाउसिंग भी बोलते हैं, रिटर्नर प्लेट लगा होता है, ये बोल्ट है, ये व्हील बोल्ट है, ये आपका साफ्ट थ्रेडिंग लगा होता है जो एक axle में इतना लगा होता है। ये आपका डोनाल्ड विथ है। देखिए ये इतना एक axle में लगा होता है जो स्टब axle के अंदर रहता है। देखिए इसका असेंबली मिलता है शाफ्ट पाँच छः में दिख रहा है आपका Rear Axle Shaft जो है लेफ्ट और राइट का। ये आपका कैलिपर लगा है, बैरिंग कप लगा है, कोन जिसे बोलते हैं, पिनियन लगा होता है, डिफेक्टर लगा होता है, ये कंपेनियन फ्लेंज योक लगा होता है, वाशर है और ये नट पिनियन है जिससे टाइट रहता है। देखिए ये सब एक स्टब axle, ये छप्पन नंबर जो दिख रहा है ये एक ही स्टब axle में ये पूरा सामान लगा हुआ रहता है जो आपको दिख रहा है अलग अलग करके दिखाया गया है। ये देखिए Rear Axle Assembly है, ये आप असेंबल भी पूरा मिलता है, चाहे इसके चाइल्ड पार्ट्स भी जो अंदर दिखाया गया है वो सब भी मिलते हैं। तो ये रियर स्टब axle का पूरा पार्ट्स है जो आपको देखने को मिला है। अगर आप गाड़ी का, कोई भी गाड़ी का Rear Axle का कोई भी सामान ख़राब होता है तो ये पूरा स्टब axle नहीं बदला जाता है, छोटा मोटा जो चाइल्ड पार्ट है वही बदला जाता है। तो जैसे Crown डैमेज हो गया तो Crown, पिनियन ये सब डिफरेंशियल जो है वो चेंज होगा। axle चेंज ख़राब होता है तो axle चेंज होता है, जिसे पूरा स्टब axle नहीं चेंज होता है। तो फ्रेंड इसमें आपको Rear Axle में कितने पार्ट्स लगे हैं, जो चाइल्ड पार्ट्स है उसके बारे में भी दिखाया गया है और बताया गया है कि आपको इजी पूर्वक देख सकते हैं। अगर गाड़ी कहीं खुलेगी तो ये पार्ट्स आपको कहीं भी पूरा नहीं देखने को मिलता है, तो इसीलिए हम यहाँ आपको video में एक एक पार्ट्स दिखाए हैं कि कौन सा पार्ट्स कहाँ लगा हुआ है और मार्किंग करके वो लाइनिंग से बताएं कि ये पार्ट्स यहाँ पर जाके यहाँ पर लगा हुआ है। तो ओके फ्रेंड, अगर ये video अच्छा लगे तो आप सब्सक्राइब करें, और Like करें और अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। अगर कोई इशू हो आपको इस video में, video रिलेटेड, तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपका कमेंट का जवाब देने के लिए। तो ओके फ्रेंड, फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट video में। तब तक के लिए जय हिंद।